तो मित्रों, अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि H नाम के जातक एवं i नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का संबंध कैसा होगा। मित्रों, H नाम के जातक प्यार के मामलों में बहुत ज़्यादा संवेदनशील एवं वफादार होते हैं। इस नाम के जातक प्यार करने में बहुत ज़्यादा सहज होते हैं एवं इस नाम के जातक ऐसे व्यक्ति को अपना जीवन साथी बनाना चाहते हैं जिस व्यक्ति का स्वभाव, जिस व्यक्ति का रहन सहन कुछ इन्हीं के जैसा हो, क्योंकि इस नाम के जातक हमेशा अपने जीवन में जमीन से जुड़े होते हैं। लेकिन यदि i नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा शांत एवं गंभीर होते हैं एवं इस नाम के जातक अपने जीवन में किसी भी काम को करने में जल्दीबाजी करना पसंद नहीं करते हैं एवं इसके अलावा इस नाम के जातक हमेशा अपने जीवन में जमीन से जुड़े होते हैं। मित्रों, H नाम के जातक एवं i नाम के जातक पृथ्वी एवं जल तत्व वाले होते हैं एवं पृथ्वी एवं जल तत्व होने के कारण इन दोनों का संयोजन बहुत ज़्यादा शानदार होता है, क्योंकि इन दोनों का गुण लगभग एक समान होता है। इस नाम के दोनों जातक अपने दाम्पत्य जीवन में एक दूसरे पर बहुत ज़्यादा निर्भर होते हैं एवं इस नाम के दोनों जातक बहुत ज़्यादा भावनात्मक होते हैं एवं भावनात्मक होने के अलावा इस नाम के दोनों जातक एक दूसरे के साथ में गहराई के साथ बहुत ज़्यादा जुड़े होते हैं एवं इन कारणों से इन दोनों का वैवाहिक जीवन बहुत ज़्यादा मजबूत एवं शानदार होता है। मित्रों, H नाम के जातक एवं i नाम के जातक इस नाम के लोगों के गुण एवं अवगुण को मिलाकर यदि इनके दाम्पत्य जीवन, इनके वैवाहिक जीवन की बात करें तो इन दोनों का संबंध बहुत ज़्यादा मजबूत एवं शानदार होता है। मित्रों, इस नाम के जातक यदि शादी करना चाहें तो शादी करने में कोई भी समस्या नहीं होगी। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे।
हर हर महादेव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।